indore के एरोड्रम थाना क्षेत्र में नाबालिग के अपहरण की सनसनीखेज घटना हुई, जहां नाबालिग बच्ची का अपहरण कर आरोपी ने उसे शराब पिलाकर उसके साथ जमकर मारपीट भी की। वहीं पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया है। देखिए रिपोर्ट। madhya pradesh में लगातार बच्चियों के साथ छेड़छाड़ की घटनाएं बढ़ती ही जा रही हैं। इसी बीच indore के एरोड्रम थाना क्षेत्र में एक नाबालिग बच्ची के अपहरण की घटना ने सनसनी फैला दी। दरअसल शिक्षक नगर क्षेत्र का युवक नाबालिग बच्ची को उसके घर से लेकर जाता है और शराब पिलाता है और फिर उसे जमकर पीटता है। बच्ची जैसे तैसे आरोपी के चुंगल से भागने में सफल हुई। घायल हालत में घर पहुंची किशोरी को फिलहाल MY अस्पताल में भर्ती किया गया। नाबालिग के बयान के बाद पुलिस ने आरोपी के खिलाफ केस दर्ज करते हुए उसे हिरासत में ले लिया। इधर किशोरी के परिजनों का आरोप है कि उनकी बच्ची के साथ आरोपी ने गलत काम भी किया है, लेकिन पुलिस ने फिलहाल अपहरण और मारपीट की धाराओं में केस दर्ज किया है। पुलिस के मुताबिक बच्ची की मेडिकल रिपोर्ट आने के बाद यदि जरूरत हुई तो धाराएं बढ़ाई जाएंगी।
थाना एरोड्रम में कल रात नौ बजे के आसपास एक नाबालिग बच्ची अपनी माताजी के साथ आई, जिसमें लड़की द्वारा बताया गया कि अर्ध बेहोशी की हालत में थे। उसके द्वारा बताया गया कि मेरे को एक लड़का ले गया था अपने घर में तथा मेरे को शराब पिला दी और मेरे साथ मारपीट की। चूँकि वो अर्ध बेहोशी की हालत में थे, इसलिए तत्काल उपचार के हिसाब से उसको तत्काल जिला अस्पताल भेजा गया। जिला अस्पताल में संबंधित डॉक्टर द्वारा उसकी एमएलसी कराई गई तथा कुछ अंदेशे पर भी उनके द्वारा स्लाइड भी बना दिया गया। हो सकता है कि उसके साथ अन्य कोई गलत काम या इस प्रकार का हो, इसलिए उनके द्वारा स्लाइड, चूँकि लड़की से उनके द्वारा पूछताछ की गई तो लड़की ने उस बात की पुष्टि नहीं की। बाद में दोबारा उसको एमओ रिफर किया गया। एमओ में भी उसके अन्य थानों के अधिकारियों से बयान लिए गए, जिसमें उसके द्वारा बयान अलग अलग बोल रही थी, जिसमें परिवारजन जो आरोप लगा रहे थे, परिवारजन का ये कहना था कि उसके साथ गलत काम हुआ होगा, तो उस आधार पे उनके अलग अलग बयान बदल रही थी। चूँकि लड़की के लड़की के बयान रात में भी लिए गए, लेकिन उसके द्वारा गलत काम की पुष्टि नहीं की गई है। और अभी वर्तमान में भी उसके अन्य थाने के एक महिला अधिकारी से बयान लिए गए, जिसमें उसके द्वारा यह बताया गया है कि मेरे को गार्डन में बैठा के अपने घर ले गया था तथा शराब पिलाई, उसके बाद मारपीट की है। अन्य किसी भी प्रकार का उसके द्वारा नहीं बताया गया है, इसलिए धारा इसी धारा में अपराध पंजीबद्ध किया गया है।
जो, जो बाहरी चोट है ऐसी कोई बात सामने नहीं आई है और जो मेडिकल डिटेल मेडिकल परीक्षण है उसकी रिपोर्ट अभी आएगी। अगर उसमें कोई बात सामने आती है तो उसके बेसिस पे धाराएं बढ़ाई जाएंगी।
कुल मिलाकर परिजन पुलिस के रवैये से नाराज हैं और फिलहाल एरोड्रम थाने पर पहुंचकर विरोध दर्ज करा रहे हैं। Bureau report, MP news, Indore.